किशार दे बजा दो वीना अंग में उमंग जगे मधुर शुतान से माउर जंजना उठे शब्द भाव के अनेकों अर्थो हो अनर्थो ना लेखनी में ऐसी मेरी भाव विंजना उठे तो मेरे पास याकर मा मुझ को छुपालो अंक गलती ना होने पाए कोई रंजना उठे गलती ना होने पाए कोई रंजना उठे गा रहा हूं मा तु इस मंच पे अकेला हूं में सीगर मेरे पास याओ कोई तंजना उठे मा जिसमें भी क्रपा करती है अपना इसने देती है उसका कैसे रूप परिवर्तित होता है इसमें भी कुछ अंद पढ़ने का मैं प्रयास करता हूं कि हो जो क्रपा आपकी अग्यानी ग्यानी बने मातू बिन शब्द ग्यान के भी कवी कहलाता है गीत की सुतान बन गुंगा गान गाता है तो जिस पे भी मातु ग्यान का प्रकाशिया आप करें मूर्ख काली दास जैसा व्यक्ति मान पाता है और आपकी जो हो क्रपा तो व्यक्ति बिन आखों के भी सूरदास जैसा क्रतिकार बन जाता है कि जो भी मातु चरणों में अपना जुकाता सीस जो भी मातु चरणों में अपना जुकाता सीस बक्ति भावना का मातु शे मोल देती है जो भी मातु चरणों में अपना जुकाता सीस बक्ति भावना का मातु शे मोल देती है और अंक मेले प्यार से दुलारती है बार बार लेखनी में सधे सब्द तोल तोल देती है तो जब कभी अस मर्थता का भान होता तब मातु खुद आके शब्द शब्द बोल देती है रचिता तभी अनू ठीकरती कोई तुलसी सा ग्यान चच्चु जिसके मांब खोल देती है कि मा सब्दों में कभी राजेसी भाव में है मीराजेसी जाएसी को जैसी लेखनी में पीर देती है कुछ शब्दों में ही प्रेम को है जो श्रंगार देती है तो यदि लेखनी का भाव भक्ती भाव ना ही हो तो शूरत तुलसी को वो परोश खीर देती है यदिरन बाकरों को लिखना हो शब्द में तो भूशन की रचिना में भर तीर देती है बहुत बहुत धन्यवाद आज रविवार का दिन है जैसा कि हम सब जानते हैं कि रविवार का जो दिन होता है किसलिए मनाते हैं किनकी यादों मनाते हैं यह अलग बात है कि आप कुछ लोग इसका दुरुपयोग करें या सदुपयोग करें वो अलग बात है जलियावाला बाग हत्या कांड आज के दिन हुआ था मैं चार पंक्तिया एक शंद के रुप में अपने उस ओच स्वर को देना चाहता हूं कि उस समय के लिए आप लोगों को इस विदा से हटकर सुनाने का प्रयास करता हूं जिस रण के लिए जाना जाता हूं कहीं पे उसमें मैं आपको कुछ सुना सकूं और उनकी इस मनती में आज का जो दिन है उनके लिए ये चंद समर्पित करता हूं जिन्होंने अपनी जान गवा करके आज अमें स्वतनता से प्रतंत कराया प्रतंतर होते हुई भी उन्होंने अपने आपके कितना संगर्स किया उनके इस मनती थुड़ा खुणने का आप लोग प्रयास करें मैं चाहता हूं उनके एक लिए चंद कि दे गए सहादत तुजुरक्त छलका के यहां कणकण में है देस भक्ती भीजबो गए शुक देवराज गुरुष फाक उलाखा भी फाशी पर जूलके ना जाने कहां खो गए तो देश की मिसाल ने ताजी शुबास चंद्रवोश आजादी के बाद कहां जाने गुम हो गए वक्त आया आज चलो नमन करें उन्हें जो लाठिया ले सीने पर गोली खाके सो गए एक छंद सेनाओं के नाम पढ़ता हूं उनके साहश शौर को प्रणाम करने का प्रयास करता हूं क्या उनकी अविलाशा होती है क्या उनका मत होता है बेक्त करने का प्रयास करता हूं कि मान चित्रदेश का लहू लुहान है परंतू राष्टगान देश का नगाना कभी छोड़े हैं रन भूमी में कभी ना पीछे रहे आज तक जंग में लहू से ना नहाना कभी छोड़े हैं तो समसीरों से कटा के शिर बढ़ते रहे हैं राष्ट की पता का पहराना नहीं छोड़े हैं जब वक्त आया रण छोड छोड भागे सस्त्रू हम इतिहास दोराना नहीं छोड़े हैं बहुत बहुत आवार तो सस्त्र हो शतर्क तरक यवर ना भी तरक करें सस्त्र हो शतर्क तरक यवर ना भी तरक करें फैसला उचित होगा वही लिया जाएगा हर बार शांती मंत्र भाशा का नगान होगा बार बार नहीं विशपान किया जाएगा तो बंदों के शस्त्र यदि घाव पर घाव करें घाव नहीं ऐसा बार बार शिया जाएगा जाना चाहें बाला कोट या चकोटी फिर पड़े उत्तर तुम्हें हजार बार दिया जाएगा और एक शंद पंदत पड़ता हूँ उस शाहस के श्वाविमान के नाम जिसने हमारे भारती सिना को ने सिर्फ भारत में अपितु पूरे विश्तु के लेबल पर रख दिया बारत की सिनाओं में कितना दम है, कितना साहस है, कितना श्वाविमान है उस शाहस प्राकरं के नाम वर्तमान साहब के नाम एक शंद पढ़ने का प्रयास करता हूँ उनके शड़ों में समर्पित करने का प्रयास करता हूँ कि वर्थमान माने श्वाभी माने का प्रतीक बना जिसने तिरंगा सीमा पार फहराया है हमले का हमले से सस्त्र को दिया जवाब बदले में उशे सीमा पार मार आया है सस्त्र के बिरुद्ध युद्ध छेत्र में उडान भर सांती छोड करांती का सदेशा पहुचाया है पाक में लगाए माता भारती के नारे और सिंग सादहार कर राष्ट गान गाया है झाल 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 झाल